बुलिए भारत मदा की जैर भारत मदा की मोदी जी आप आगे बढ़ो मोदी जी आप आगे बढ़ो मोदी है तो मोदी है तो आज के इस विजे स्री के आभार कारिक्रम में मंच पर उपस्त हम सब के यशश्वी प्रधान मंत्री आदर्निय श्री नरेंदर मोदी जी हमारे रक्षा मंत्री स्री राजनाज सिंग जी ग्री मंत्री अमिद भाईशा जी और यहाँ इतनी बड़ी संक्या में इकत्र आए देवी और सज्जनों मीडिया के मेरे साथी और करोणों लोग जो इस समय डिजिटल दुनिया के माध्यम से जुड़े हैं आप सब की और से आज के इस आभार कारिक्रम में और विजश्री के कारिक्रम में मैं अपनी और से और आप सब की और से आदर्णिय प्रधान मंत्री जी का हार दिक अभिनंदन करता हूँ स्वागत करता हूँ मित्रो ये एतिहासिक दिन ये विशेश दिन जो आज भारत की जनता ने महराश्री की जनता ने और विविन राज्यों के उप्चुनाओं ने जो संदेश दिया है वह निश्यत रूप में जिस कारे को जिस साथना को आदर्निय पुदान मंतरी मोदी जी ने देश वासियों की सेवा करने का संकल पुठाया उस पर फिर से एक वार जनता ने मुहर लगा दी है इसके लिए विशेश करके महराश्री की जनता विभिन राज्यों बे उप्चुनाओं की जनता और जारकन की जनता को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ आभार रेक्ट करता हूँ मित्रो जब मैं प्रजान मंतरी जी का अभिनन्दन कर रहा हूँ और आज सुवेरे जब नतीजे आने शुरू हुए तो हमें ये भी ध्यान में रखना चाहिए कि कल ही प्रजान मंतरी जी अपने पांस दिन की यात्रा में नाइजीरिया, ब्रजील और गयाना से हो करके आये है और दुनिया में, देश में, दुनिया में आदरनी अप्रण मंतरी जी ने अपनी छाप छोड़ी और आप सब को और आप सब को और आप सब को जान कर ये खुशी होगी कि नाइजीरिया ने और गयाना ने आदरनी अप्रण मोदी जी को अपने सर्वोच सम्मान के साथ उनको सम्मानित किया है ये हम सब के लिए गर्व की घड़ी है गर्व का पल है जब अंतराश्चिय जगत में आदरनी अप्रण मंतरी मोदी जी की छवी और भारत की सवी को जो मोदी जी ने दुनिया में पहुँचाया है उसको दुनिया ने भी माना है और उसको सराहा है मित्रो ये जो जीट पिछले आज के दिन महराश्टर में मिली और पिछले दिनों जो हर्याना में मिली उसने ये तैय कर दिया कि जिस बात को प्रण मंतरी जी ने रखा विकासवाद गाओं गरीब वंचित पीडित सोशित दलित महिला युवा किसान इनको मुख्यधारा में शामिल करके आगे देश को ले जाना है इस पर फिर से जनता ने मुहर लगा दी है ये भी हमको धार में रखने है मित्रो यह चुनाओ इस बात का भी संदेश देता है कि जो लोग समाज को बातने में लगे थे बटने और बटाने में लगे हुए थे जो लोग गुमरा करने में लगे हुए थे उनको मुख की खानी पड़ी है और प्रहान मंत्री जी का दिकास वाज इसको फिर से देशने सरहा है कुछ दिनों से ये इंडी अलाइंस को भ्रम पैदा हो गया था कि वह जंता को सम्विदान के नाम पर जाती के नाम पर धरम के नाम पर तुष्टी करन के नाम पर बात करके वह अपना उल्लू सिधा करेंगे वह सत्ता पर काबिज होंगे वह सत्ता के नज्दीक पहुंचेंगे ये भ्रम पैदा हो गया था इस चुनाओने और हर्याना के चुनाओने उनको जवाब दे दिया है और फिर से मैं कहूंगा कि प्रधान मंत्री मोदी जी की नीतियों को मुहर लगाई है ये भी हमको ध्यादने मैं यहां ये भी बताना चाहता हूं कि महराष्ट का चुनाओ महराष्ट का जनादेश हमें और ये भी हमको पस्ट बताता है कि महराष्ट का जनादेश ना कि सिर्फ हमको दोहजार चौबीस में मिला जनादेश हमको दोहजार उन्निस में भी मोदी जी के नेसर तुमें मिला था लेकिन उस समय उद्दव ठाकरे जी की सत्ता के प्रती लोलुकता मोह और अफसरवादिता ने उस समय धुटी छे भोखा देकर उस जनादेश का निरादर किया था और आज महराश्टर की जनता ने फिर से आधर दे करके उनको धत्ता दिखा करके यह सन्देश दे दिया है कि जनता मोधी जी के साथ है महा यूती के साथ है भारतिय जनता पराटी शिप सेना के साथ है और हमारे NCP के साथ है मित्रों आकरे ये भी बताते हैं कि अगारी को ये जो महा अगारी थी इसको भी संदेश दे दिया है और जब मैं संदेश देने की बात कहता हूं तो मुझे कॉंग्रेस के बारे में प्रजान मंत्री जी नों कहा था लोग समा के चुणाओं के पश्चाओं कि ये परजीवी पार्टी है ये बेल की तरह लता की तरह किसी के साथ चिपक जाती है और जिसके साथ चिपकती है उसको भी सुखा देती है इस चुणाओं है तो Congress Party को खुद तो सुखाया ही सुखाया परजीवी को दूसरे को भी सुखा दिया और जो अगारी के नतीजे है वो इस बात को प्रमानित करते हैं परजीवी के बारे में मैं यहां यह भी बताना चाहता हूँ कि प्रधान मंत्री जी आपके नित्वत्तों में एक नया शब्द इजात हुआ जिसे राजनीती में जिसका उप्योग पिछले सत्तर साल नहीं हुआ था क्योंकि सत्तर साल तक हम एंटी इंकम्मेंसी सुनते थे आज हम प्रो इंकम्मेंसी सुन रहे हैं और जब हम प्रो इंकम्मेंसी की बात कहते हैं तो गुजरात में तीन दशक तक कमल खिल रहा है कमल खिला है कमल खिला है मद्य प्रदेश में मद्य प्रदेश में दो दशक से कमल खिल रहा है और असम में त्रिपुरा में उत्राकंड में उत्तर प्रदेश में भारतिय जनताप पार्टी का और NDA का पर्चम लहरा रहा है और महाराष्टर में भी इस वार रिकॉर्ड टूता है इसको भी हमको ध्यान में रखना चाहिए मित्रों मैं यहां यह भी बताना चाहूँगा कि बाई एलेक्शन में उप्चुनाओं में उसमें भी पहले हमारे पास सिर्फ 11 सीटे थी आज भारतिय जनता पार्टी 20 सीटे जीत करके आई और NDA आज सीटे जीत करके आई 28 सीटे हम जीत करके आए हैं और वह भी देश का मूड बताता है देश का मन बताता है जिसको हमको हमेशा समझना चाहिए उत्तर प्रदेश में नौ में से साथ सीटे भारतिय जन्ता पार्टी के पक्ष में गई और कुंदर्की की सीट पहली वार भारतिय जन्ता पार्टी जीत करके आई और वहाँ पर्चमलर आया है राजिस्तान में हमारे पास दो सीटे थी एक सीट बीजेपी की थी आज राजिस्तान में साथ में से पाफ सीटे भारतिय जन्ता पार्टी के पक्ष में गई बिहार में नितीजी के नेतित तुम्हेवा सरकार चल रही है वहाँ चार सीटों पर चुनाओ हुआ और चारों की चारों सीटे एंडिये ने जीत ली ये हमको जान में रखाए जिसमें से एक सीट हम पार्टी ने रिटेन की वही हमारे जन्ता दल उनाइटेड ने आर जेटी से एक सीट बेलंगज की वो 32 साल बाद जेटीये के पक्ष में गई और जेडियों के पक्ष में गई और उसी तरीके से हमारे शावाद इलाके में जो दोनों सीटे आर जेडी के कबजे में थी दोनों ही जगा कमल खिला और भारतिय जन्ता पार्टी गुजरात में एक सीट का उस चुना था जिसे भारतिय जन्ता पार्टी ने कभी जीती नहीं थी उसको भी पहली वार जीत हासिल कर ली और उसको भी जीती मज़बने इस 37 गड़ और उत्राखंड में हमने अपनी एक एक सीच रिटेन कर ली और इसी तरीके से हम ये कह सकते हैं कि सारी ताकत लगाने से जो आप लोगों के स्वैयोग से या जीत हम सब लोगों को हासिल हुई है मैं अपनी ओर से और अपनी पार्टी की ओर से जहां महराश्य की जनता को जहां जहां उप्चुनाव हुए वहां की जनता को और हमारे जारखंड की जनता को तहें दिल से आभार व्यक्त करता हूँ धन्यवाद देता हूँ वही मैं जारखन में इस बात का विश्वाद दिलाता हूँ कि वहां का मत हमें विपक्ष में बैटने के लिए कहा है हम वहां पर रचनात्म विपक्ष की भूमिका निभाएंगे और देश को मजबूत करते हुए बंगला देशियों के खिलाब जो वहां पर विश्वाद चला है उसको हम अंतिम सर तक लड़ेंगे और उसको हम मुजागर करेंगे मित्रो मैं अंत्में सभी कारे करता हूँ को जिन्नोंने दिन रात एक किया मेहनत की अपने घर को छोड़कर महीनों महीनों चुनाओं में लगे रहे और हर वोटर तक पहुंचने का प्रयास किया आपकी मेहनत रंग लाई है आपकी मेहनत के लिए आप सब को मैं अपनी और से और पार्टी की और से बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ और इसी प्रकार से हम मेहनत करते हुए पार्टी को मोदी जी के नित्तु में आगे बढ़ाएंगे यही मुझे कहना है आप सब लोग आदर्निय पुदान मंत्री जी के मार्दर्शन के लिए वक्तव्य के लिए आतुर है मैं इनी शब्दों के साथ आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद जय भार धन्यवाद राष्टे द्रक्स आदर्ने जगश्पागस नड़्डाजी का अब मैं निवेदन करूँगा प्रात्र करें जिनको सुनने के लिए